Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो बहुत ही यूज़फुल है, बिल्कुल भी इसको स्किप मत करिएगा, फुल वॉच करिए, क्योंकि इसमें ऐसी सी जानकारी है जो आप नहीं देखेंगे ना तो बहुत सारी चीज़ें मिस कर देंगे। और लाइक ज़रूर करिएगा वीडियो को,
और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए यहाँ शुरू करते हैं। तो आज हमारी पहली टिप है मटर को लेके। तो मटर का सीज़न है और मटर सबके घर में आ रहा है प्रतिदिन। तो क्या होता है कि हम मटर तो छील के इसका खा लेते हैं, लेकिन जो छिलके होते हैं ना इसको हम फेंक देते हैं। लेकिन हमें क्या करना है कि इस छिलके को फेंकना नहीं है। जब भी आप मटर छील के इकट्ठे इसको कर लीजिए और इसको कभी भी फेंकिए मत। इसकी जगह पे आप प्याज के छिलके, लहसुन के छिलके और जो भी साग होते हैं, जो जैसे पालक उलक, वो भी ले सकते हैं जो ख़राब हुए रहते हैं, तो उन सबको भी एक साथ इकट्ठे कर लीजिए। और फिर क्या करिए कि पानी किसी बाल्टी में रख लीजिए। आप कोई ऐसी बाल्टी बना लीजिए जो पुरानी हो और प्लास्टिक की या किसी भी चीज़ की हो, पुरानी हो, आप यूज़ ना करते हो, उसमें ये सब डालते जाइए और थोड़ा सा पानी भी उसमें डाले रहिए। तो जैसे जैसे एक हफ्ता बीते ना, आप उसमें का पानी अपने पौधों में डालिए, उसको यूज़ करिए, देखिएगा आपके पौधों में बहुत अच्छी ग्रोथ हो जाएगी। तो आज के बाद अगर आपको पता नहीं हुआ तो आप मटर के छिलके कभी मत फेंकिए, इसको इसी तरह यूज़ करिए, आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा पौधों के लिए।
तो अगली टिप मेरी चाय पत्ती को लेके है। तो चाय पत्ती तो हम हमेशा यूज़ करते हैं, सर्दी हो या गर्मी, और सब लोग पीते ही हैं। तो लेकिन क्या होता है कि हमें पता नहीं होता है कि हम असली चाय पत्ती पी रहे हैं कि नकली पी रहे हैं। इसलिए जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमारी हेल्थ के लिए ये बहुत ज़रूरी है। आपको पीने से पहले इसको चेक करना चाहिए जब भी आप मार्केट से लाते हो तो। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको ले लेना है एक ग्लास, चाहे आप कांच का ले सकते हैं, चाहे जो मैंने ये प्लास्टिक की ली है ना, आप ये भी ले सकते हैं। और इसको आप ऐसे चम्मच से चला लीजिए, फिर आप थोड़ी देर छोड़ दीजिए इसको एक मिनट तक। तो अगर इसका कलर डार्क गहरा जैसे कॉफ़ी कलर में आ जाता है या कालेपन में आ जाता है ना, तो वो आपका नकली रहेगा, और नहीं तो अगर लाइट येलो रहेगा तो आपका ये असली चाय पत्ती है, कोई मिलावट नहीं है। तो देखिए यहाँ पे मैंने अभी इसमें मिला के देख लिया है, तो, तो ये बिल्कुल लाइट कलर आया है, इसमें कोई भी मिलावट नहीं है। तो आप इस तरह से चाय पत्ती को ज़रूर चेक करें, ये सबकी हेल्थ के लिए ज़रूरी है। और आप इसके लिए कांच के ग्लास या प्लास्टिक के ही यूज़ करें, स्टील के बिल्कुल ना करें, क्योंकि उसमें हमें पता नहीं चल पाएगा कि हमारी चाय पत्ती का कलर कैसा आया है, अच्छे से जानकारी नहीं हो पाएगी। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको नज़दीक से दिखा देती हूँ। तो आई होप आपको ये टिप अच्छी लगी होगी। तो यहाँ मेरी अगली टिप है गाजर को लेके। तो गाजर का सीज़न चल रहा है, बहुत सारे गाजर सबके घर आ रहे हैं। तो हलवा बनाने के लिए चाहे जो भी चीज़ें हमें यूज़ करनी होती है ना, तो हम क्या करते हैं, इसको पहले इसका छिलका जो है वो उतार लेते हैं। तो हम हमेशा पिलर यूज़ करते हैं। तो पिलर से क्या होता है कि आपका जो गाजर का ऊपरी सतह है ना, ये थोड़ा ज़्यादा कट जाता है, जिससे कि आपका नुकसान भी होता है।
तो आप कभी भी गाजर जब लाएँ ना तो पीलर से न छीलें। और एक चीज़ और होता है कि जब टेढ़े मेढ़े गाजर होते हैं ना, वो पीलर से छीलने में बहुत दिक्कत होती है। तो उसके लिए आप क्या करें कि एल्युमिनियम फॉइल ले लें और इससे अगर आप करेंगे ना तो देखिएगा आपकी इतनी जल्दी मिनटों भी नहीं लगेगा, ढेर सारे गाजर आप ऐसे इसको ऊपर की सतह निकाल लेंगे और जो रेशे होते हैं वो भी आसानी से निकल जाएंगे। तो देखिए अभी मैं इतना लेके और आपके सामने कर रही हूँ, देखिएगा कितने अच्छे से ये निकल जा रहा है। तो है ना कमाल की ट्रिक, आप भी ज़रूर अपनाइए जब भी गाजर लाइए तो आपके लिए बहुत ही आसानी हो जाएगी। देखिए सिर्फ एक बार ऐसे रफ करने पे ना एक साइड का निकल जा रहा है। तो I hope आपको ये टिप अच्छी लगी होगी। और इसमें देखिए कोई मेहनत भी नहीं है, इतनी आसानी से टेढ़े मेढ़े गाजर जो है ना वो भी बहुत आसानी से हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने सब गाजर इतनी जल्दी कर लिए, आप ढेर सारे एक साथ बहुत जल्दी इसको कर सकते हैं। तो आप ज़रूर इसको ट्राई करिएगा फ्रेंड्स और ज़रूर बताइएगा कि आपको ये तरीका कैसा लगा, क्योंकि ये तरीका अभी तक किसी ने भी नहीं बताया था। तो यहाँ मेरी अगली टिप दवाइयों को लेके है। तो दवाइयों को जब हम एक बार खोल लेते हैं तो क्या होता है कि इसमें से दवाइयाँ लीक करने लगती हैं, चाहे हम इसका ढक्कन लगा लें तो भी। तो इसको हमें क्या करना है कि जब भी हम इसको यूज़ कर लें ना, थोड़ी सी दवाइयाँ बच जाएं और हमें कहीं आना जाना हो इसको लेके, तो एक छोटा सा आप ट्रिक अपनाइएगा दवाइयों को लेके। इसमें प्लास्टिक बिल्कुल भी मत लगाइएगा ढक्कन के अंदर, क्योंकि उसमें केमिकल होता है जिससे बच्चों को नुकसान कर सकता है। आप ऐसे रबड़ ले लीजिए और उसको ऐसे नीचे लगा दीजिए। तो ये देखिए थोड़ा सा रबड़ बड़ा था तो इसको मैंने फोल्ड कर लिया है और अब इसमें हम डाल देंगे और फिर हम इसको ढक्कन को लगा देंगे, जिससे क्या होगा कि आपकी दवाइयाँ लीक नहीं होंगी, बहुत ही अच्छी तरह से पड़ी रहेंगी, आप इसको कहीं भी ले जा सकते हैं। तो देखिए अब ये ढक्कन भी अच्छे से बंद हो जाएगा। तो यहाँ देखिए ढक्कन बंद हो गया है। अब आपके पास जितनी दवाइयाँ हैं ना आप ऐसे ही कर सकते हैं, आपकी दवाइयाँ भी सेफ रहेंगी, गिरेंगी भी नहीं। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा अच्छी लगी वो भी बताइएगा और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को। Thank you for watching.